हेलो एवरीबॉडी, मैं doctor Taufiq Hussain, associate professor in higher education. आज हम भारतीय इतिहास की एक महत्वपूर्ण विषय मौर्य एम्पायर के विषय में चर्चा करेंगे। आप सभी जानते हैं कि मौर्य साम्राज्य का भारतीय इतिहास में अत्यधिक महत्व है, क्योंकि आप जानते हैं कि मौर्य साम्राज्य भारतीय इतिहास का प्रथम और अंतिम विशाल साम्राज्य के नाम से जाना जाता है। इतने विशाल साम्राज्य जिसकी जो सीमाएँ हैं वो पश्चिमोत्तर भारत में हिंदू कुश से लेकर के दक्षिण में आधुनिक कर्नाटक तक विस्तृत थी और पश्चिम में मकरान तट से लेकर पूर्व में बंगाल तक विस्तृत थी। इतने विशाल साम्राज्य की जो स्थापना है, न तो मुगल कर सके और न ही अंग्रेज़ इस विशाल साम्राज्य की स्थापना कर सके। इसलिए इस विशाल साम्राज्य की प्रशंसा करते हुए प्रसिद्ध इतिहासकार विंसेंट स्मिथ ने अपने प्रसिद्ध ग्रंथ ऑक्सफोर्ड हिस्ट्री ऑफ इंडिया में ये लिखा है कि मौर्य साम्राज्य भारत के इतिहास का एक प्रथम साम्राज्य था, जिसने एक उस वैज्ञानिक सीमा को प्राप्त कर ली थी जिसके लिए मुगल तड़पते रहे और अंग्रेज़ आहें भरते रहे। तो कहने का तात्पर्य है कि मौर्य साम्राज्य भारतीय इतिहास में अपनी विशालता के लिए प्रसिद्ध है। इतना विशाल साम्राज्य न उससे पहले और न उसके बाद में भारत में स्थापित हुआ। तो अपनी विशालता के लिए मौर्य साम्राज्य है वो जाना जाता है। मौर्य साम्राज्य के विषय में आप जानते हैं कि इस विशाल साम्राज्य की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने परामर्शदाता और अपने प्रधानमंत्री कौटिल्य, जिसको चाणक्य के नाम से भी जाना जाता है, ने की। चंद्रगुप्त मौर्य है जिसने इस विशाल साम्राज्य की स्थापना की, वह भारतीय इतिहास का प्रथम ऐतिहासिक सम्राट के रूप में जाना जाता है, क्योंकि भारतीय इतिहास में इनसे पहले जितने भी शासक हुए हैं, जिसमें हम जो उत्तर वैदिक काल के सुदास की बात करें, प्रभाजीवली की बात करें, या सिक्स सेंचुरी बीसी के जो हर्यंक वंश के शासक बिंबिसार अजातशत्रु की बात करें, शिशुनाग वंश के शासक शिशुनाग की बात करें, नंद वंश के शासक महापद्मनंद की बात करें, धनानंद की बात करें, ऐसे शासकों का उल्लेख मिलता है। लेकिन उन शासकों की ऐतिहासिकता के विषय में हमें ज़्यादा प्रमाण नहीं मिलते हैं। लेकिन चंद्रगुप्त मौर्य जिसने मौर्य साम्राज्य की स्थापना की, उसके विषय में न केवल भारतीय ग्रंथों में अपितु विदेशी ग्रंथों में भी उसकी ऐतिहासिकता के प्रमाण मिलते हैं। तो हम मौर्य साम्राज्य के संस्थापक के विषय में ये कह सकते हैं कि वह भारतीय इतिहास का हम भारतीय इतिहास का जो प्रथम ऐतिहासिक सम्राट है के रूप में जाना जाता है, जिसकी हिस्टोरिसिटी है वो सिद्ध है। तो मौर्य साम्राज्य की दूसरी विशेषता है कि चंद्रगुप्त मौर्य भारतीय इतिहास में एक ऐतिहासिक शासक के रूप में है वो जाना जाता है। मौर्य साम्राज्य के विषय में ये भी कह सकते हैं कि मौर्य साम्राज्य से पूर्व का जो इतिहास है, जो भारतीय इतिहास है, वो एक प्रकार से तिथि की दृष्टि से एक अंधकार में लगता है, क्योंकि इससे पहले जो तिथियाँ हैं उसके विषय में है हमें स्पष्ट जानकारी नहीं मिलती है। लेकिन मौर्य साम्राज्य का महत्व इस दृष्टि से है कि मौर्यों के आगमन के साथ ही भारतीय इतिहास में अपेक्षाकृत, हालाँकि तिथि के बाद में प्राचीन भारतीय इतिहास में है वो विवाद रहा है, एक निश्चित तिथिक्रम नहीं मिलता है, लेकिन चंद्रगुप्त मौर्य के पश्चात जो जो कि मौर्य साम्राज्य के संस्थापक थे, उसके पश्चात हमें एक निश्चित तिथिक्रम है वो देखने को मिलता है। तो एक तिथिक्रम की दृष्टि से जिसमें जिसके बाद मौर्य साम्राज्य के पश्चात या चंद्रगुप्त मौर्य के पश्चात जो भारतीय इतिहास में एक निश्चित तिथिक्रम का जो सिलसिला शुरू होता है, उस दृष्टि से भी है वो मौर्य साम्राज्य है, वो एक एक महत्वपूर्ण साम्राज्य है वो कहा जा सकता है। मौर्य साम्राज्य के विषय में एक महत्वपूर्ण बात यह भी है कि आ, जो भारतीय इतिहास है उसमें जो एक विदेशी आक्रमणों की एक सुदृढ़ परंपरा रही है और भारत के अंदर है वो विदेशी आक्रमणकारियों से पराजित होने की या स्वतंत्रता के जो विवरण हैं वो भरे पड़े हैं। लेकिन चंद्रगुप्त मौर्य के बाद या चंद्रगुप्त मौर्य से हमें जो चंद्रगुप्त चंद्र मौर्य साम्राज्य का जो संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य है, उसके बाद हमें पहली बार किसी भारतीय शासक द्वारा किसी विदेशी शक्ति को पराजित करने का गौरव है वो मिलता है। इससे पहले विदेशी आक्रमणकारी हुए और उन विदेशी आक्रमणकारियों में कोई उन आक्रमणों में कोई ऐसा ऐसा उल्लेख नहीं मिलता है जिसने किसी विदेशी सत्ता को पराजित किया हो। लेकिन चंद्रगुप्त मौर्य है वो भारतीय इतिहास का प्रथम शासक था जिसे किसी विदेशी शक्ति को पराजित करने का जो प्रथम गौरव प्राप्त है। और इसने न केवल विदेशी शक्ति को पराजित किया, अर्थात जो बैक्टीरिया के शासक सेलुकस है उसको न केवल है वो चंद्रगुप्त मौर्य ने है वो उस, उसको पराजित किया, अपितु उसने चंद्रगुप्त मौर्य को है अपने 500 हाथियों के बदले के अंदर है वो अपने जो महत्वपूर्ण प्रदेश हैं एरिया, एरोकोसिया, जिंड्रोसिया, पेरोपोनेसेडाई आदि जो कि प्रदेश हैं उनसे हाथ धोना पड़ा, अर्थात वे चंद्रगुप्त मौर्य को देने पड़े। तो चंद्रगुप्त मौर्य भारतीय इतिहास में, चंद्रगुप्त मौर्य को भारतीय इतिहास में किसी विदेशी शक्ति को पराजित करने का गौरव प्राप्त है, अपितु उसके द्वारा जो भारत की भूमि से छीने गए जो प्रदेश है उसको वापस करने का जो श्रेय है वो भी चंद्रगुप्त मौर्य को जाता है। तो किसी विदेशी शक्ति को पराजित करने की दृष्टि से भी है मौर्य साम्राज्य महत्वपूर्ण है वो माना जाता है।
न केवल विदेशी शक्ति को पराजित किया, अपितु चंद्रगुप्त मौर्य को ये भी श्रेय प्राप्त है कि उसने उस जो जो भारतीय इतिहास में जो पहला अंतर्राष्ट्रीय विवाह है, उसका करने का विवाह भी, उसको, उसका विवाह करने का श्रेय भी है, वो चंद्रगुप्त मौर्य को जाता है। उसने सेलुकस की पुत्री हेलेना है, उसके साथ विवाह किया। तो प्रथम अंतर्राष्ट्रीय विवाह है की दृष्टि से भी है, वो मौर्य साम्राज्य है, वो महत्वपूर्ण माना जाता है। मौर्य साम्राज्य ने न केवल है वो विदेशी शक्ति को पराजित किया सर्वप्रथम, अपितु विदेशों के साथ कूटनीतिक एक डिप्लोमेटिक जो रिलेशन है वो स्थापित करने की दृष्टि से भी है, वो मौर्य साम्राज्य महत्वपूर्ण माना जाता है। तो मौर्यों के साथ ही क्योंकि जो सेल, जब जब जो सेलुकस को पराजित कर दिया तो ऐसी स्थिति में सेलुकस ने अपने जो राजदूत है मेगस्थनीज है, उसको है वो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा। उसके बाद डिमेगस है, डायनोसिस है आदि राजदूतों की परंपरा वो शुरू होती है। तो इस तरह से विदेशियों के साथ एक डिप्लोमेटिक जो रिलेशन है वो स्थापित करने की जो परंपरा है वो मौर्य साम्राज्य से होती है। तो इस दृष्टि से है वो मौर्य साम्राज्य भारतीय इतिहास का एक महत्वपूर्ण साम्राज्य कहा जा सकता है। मौर्य साम्राज्य है वो को भारतीय इतिहास में इस दृष्टि से भी है उल्लेखनीय कहा जाता है कि क्योंकि मौर्य साम्राज्य के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य है, उसने सर्वप्रथम एक कुशल और एक व्यवस्थित प्रशासनिक तंत्र है इसकी स्थापना की, एक कुशल प्रशासनिक व्यवस्था की स्थापना की और वही जो चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा स्थापित जो प्रशासनिक व्यवस्था है वो थोड़े बहुत फेरबदल के बाद है आधुनिक काल तक है वो चलती रही। तो कहने का तात्पर्य है कि मौर्य साम्राज्य को एक सर्वप्रथम भारतीय इतिहास में एक व्यवस्थित प्रशासन देने का श्रेय भी है वो दिया जाता है। इसने जो प्रशासनिक व्यवस्था का गठन किया, एक कुशल प्रशासनिक व्यवस्था का गठन किया, उसमें थोड़े बहुत परिवर्तनों के बाद है वो बाद प्रवर्ती इतिहास के अंदर है वो जारी रहती है। तो इस दृष्टि से भी मौर्य साम्राज्य है वो महत्वपूर्ण कहा जा सकता है। मौर्य साम्राज्य है वो इस दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है क्योंकि इस एक विशाल साम्राज्य था और एक कुशल प्रशासनिक व्यवस्था था। तो कुशल प्रशासनिक व्यवस्था के साथ साथ है वो एक प्रकार से क्या है कि एक चहुमुखी विकास होता है, एक अभिलेखीय जो परंपरा है, कलात्मक जो विकास है और जो जो बौद्ध धर्म का जो विदेशों में जो प्रभाव, जो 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 प्रसार है उसकी दृष्टि से भी है वो मौर्य साम्राज्य वो महत्वपूर्ण है वो कहा जाता है। अर्थात कला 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 के विकास और भारतीय संस्कृति के प्रसार की दृष्टि से भी है। भारतीय संस्कृति का विदेशों में जो प्रसार है वो मौर्य काल से है वो एक तरह से प्रारंभ होता है। बृहत्तर भारत की जो प्रक्रिया है वो मौर्य साम्राज्य से प्रारंभ होती है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि मौर्य साम्राज्य है जिसके संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य को माना जाता है और एक तरह से जो मगध साम्राज्य की जो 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 साम्राज्यवाद की जो परंपरा छठी शताब्दी ईसा पूर्व में प्रारंभ होती है उस उस उसकी उसकी चरम परिणति है चंद्रगुप्त मौर्य है, वो एक विशाल साम्राज्य की स्थापना कर करके वो करते हैं। तो एक तरह से मगध साम्राज्य का जो विकास है यह चंद्रगुप्त मौर्य के काल में है या हमें दिखाई देता है। मौर्य साम्राज्य की एक विशाल साम्राज्य के अंदर जो विशाल साम्राज्य स्थापित किया उसमें जो एक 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 रूप शासन प्रणाली है वो हमें देखने को मिलती है। प्रशासन का जो केंद्रीकरण है, सेंट्रलाइजेशन है, वो हमें देखने को मिलता है। जैसे मैंने बताया कि मौर्य काल के अंदर है वो एक तरह से विदेशों के साथ एक सम्मानजनक जो एक संबंध है वो स्थापित करने की परंपरा, दूत भेजने की परंपरा, एम्बेसडर भेजने की जो परंपरा है, एक एक फॉरेन रिलेशन विदेश नीति की जो परंपरा है और एक तरह से राजनीतिक एकता के साथ साथ है। मौर्य ने न केवल भारत को एक राजनीतिक रूप की दृष्टि से एक रूप किया, अपितु तो एक सांस्कृतिक दृष्टि से भी है वो एकता स्थापित करने की का श्रेय जाता है। और एक जो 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 भारत के अंदर विशाल साम्राज्य की स्थापना और जो जो प्रशासनिक प्रशासनिक जो एकता स्थापित करने में जो सफलता मौर्य साम्राज्य ने प्राप्त की, उससे भारत के अंदर एक जो सांस्कृतिक एकता, एक कल्चरल यूनिटी है वो स्थापित हुई। तो सांस्कृतिक एकता की दृष्टि से भी ये मौर्य साम्राज्य को भारतीय इतिहास में एक महत्वपूर्ण साम्राज्य वो कहा जा सकता है। तो ये जो विशाल साम्राज्य है, इस विशाल साम्राज्य के विषय में जानकारी के हमें अनेक स्रोत मिलते हैं। न केवल भारतीय स्रोत अपितु विदेशी स्रोतों से भी मौर्य साम्राज्य के विषय में जानकारी मिलती है। जैसे मैंने आपको पहले बताया कि मौर्य साम्राज्य है वो एक जान स्रोतों की दृष्टि से है मौर्य साम्राज्य, क्योंकि मौर्य साम्राज्य के विषय में जानकारी के हमें न केवल स्वदेशी अपितु विदेशी है। हम धार्मिक साहित्य या हम विदेश जो देशी साहित्य की बात करें, लौकिक साहित्य की बात करें, वो साहित्य मिलते हैं। उसमें हम यदि संक्षेप में बात करें तो पुराण है, पुराणों के अंदर है मौर्य साम्राज्य के विषय में वो जानकारी मिलती है। जो विशाख दत्त का मुद्रा राक्षस है, मुद्रा मुद्रा राक्षस पर राक्षस के मुंडराज की टीका है, विष्णु पुराण पर रत्नगर्भ की टीका है, सोमदेव का कथा सरस्वत सागर है, क्षेमेंद्र का व्रत कथा मंजरी है और कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र आप जानते हैं, मेगस्थनीज की इंडिका के विषय में आप जानते हैं, बौद्ध ग्रंथ और अंगुत बौद्ध ग्रंथ और जैन ग्रंथ के विषय में आप जानते हैं, विदेशी जो ग्रंथ है जिसमें आप आप जो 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 आपका स्ट्रेबो है, जो डिमिकस है, प्लिनी है, आदि जो विदेशी इतिहासकार स्ट्रेबो है, कर्टियस है, तो एरियन है आदि जो जो विदेशी इतिहासकार हैं, न केवल विदेशी इतिहासकार अपितु भारतीय इतिहासकार अपितु विदेशी इतिहासकारों से भी है, वो मौर्य साम्राज्य के विषय में हमें जानकारी मिलती है। तो मौर्य साम्राज्य के विषय में जानकारी के विषय के अनेक स्रोत हमें मिलते हैं, जिसमें सबसे जो प्रमुख स्रोत है वो कौटिल्य का अर्थशास्त्र माना जाता है। तो कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र है वो मौर्य साम्राज्य के विषय में जानकारी का एक महत्वपूर्ण स्रोत है, वो माना जाता है। तो आप जानते हैं कि जो कौटिल्य का अर्थशास्त्र है वो मौर्य साम्राज्य की जानकारी का एक प्रमुख स्रोत है और इसकी इसकी जो कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र है इसकी रचना करने का श्रेय वो कौटिल्य को जाता है, जो कि आप जानते हैं कि जो उस समय मौर्य काल के अंदर तक्षशिला था, जो वर्तमान में पाकिस्तान के रावलपिंडी में है, वहाँ के एक प्रोफेसर थे, आचार्य थे और उस समय मौर्य काल के अंदर तक्षशिला है वो शिक्षा का महत्वपूर्ण केंद्र था। उनके जो प्रोफेसर है वो जो आ, क्या कहना चाहिए कौटिल्य है, जो चणक गोत्र के होने के कारण से वो चाणक्य कहलाए और कूटनीति के अंदर माहिर होने के कारण से है वो एक प्रकार से क्या है कि आ, आ, जो हम कहें कि कूटनीति में माहिर होने के कारण से है वो कौटिल्य है वो कहलाए। और इस जो चाणक्य या कौटिल्य उनको विष्णुगुप्त है, इसका वास्तविक नाम विष्णुगुप्त था और कौटिल्य और चाणक्य के नाम से है वो भी ये जाने जाते हैं, विभिन्न नामों से जाने जाते हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि उस समय जो मगध एक महत्वपूर्ण जनपद था, सोलह जनपदों में मगध महत्वपूर्ण जन जनपद था और यहाँ पर नंदवंश का शासक था और नंदवंश के जो शासक अंतिम शासक थे धनानंद थे। तो धनानंद ने है वो एक जो कौटिल्य है या विष्णुगुप्त की हम बात करें उसका अपमान किया था। तो ऐसी स्थिति में जो चाणक्य है या जिनको कौटिल्य हम कहते हैं, उन्होंने नंदवंश को है वो संपूर्ण नाश करने का जो संकल्प लिया और, और चंद्रगुप्त मौर्य ने है वो किस प्रकार है वो इस चाणक्य कौटिल्य की सहायता से है वो एक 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 नए वंश की जो स्थापना करते हैं जो कि मौर्य वंश के नाम से जाना जाता है। तो जो कौटिल्य का अर्थशास्त्र अर्थशास्त्र की रचना है उसका आ, उस उसका उसकी रचना करने का जो श्रेय है वो तक्षशिला के जो आचार्य हैं वो कौटिल्य या विष्णुगुप्त या जिसको चाणक्य कहा जाता है उनको जाता है। और ये चाणक्य कौन थे? ये चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री थे। और इसमें कौटिल्य के अर्थशास्त्र में है वो राजनीतिक व्यवस्था जो सुनियोजित जो पॉलिटिकल सिस्टम है उसका जो प्रथम उल्लेख है वो जानकारी हमें कौटिल्य के अर्थशास्त्र में मिलती है। कौटिल्य के जो अर्थशास्त्र है जो है उसकी जो पांडुलिपि है वो सर्वप्रथम है वो जो तंजोर के जो ब्राह्मण थे भट्ट स्वामी है उनको 1905 के अंदर प्राप्त हुई और उन्होंने है वो जो मैसूर के पुस्तक पुस्तकालय अध्यक्ष श्याम शास्त्री है उनको भेंट की और उन्होंने सर्वप्रथम जो कौटिल्य के अर्थशास्त्र है उसको प्रकाशित करने, प्रकाशित किया 1909 के अंदर है। तो कौटिल्य के अर्थशास्त्र को प्रकाशित करने का श्रेय श्याम शास्त्री को है, जिन्होंने 1909 के अंदर है इसको प्रकाशित किया। और जैसा कि आप जानते हैं कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र का जो विषय है वो राजनीति राजनीति शास्त्र है, राजनीति से से संबंधित है, राजनीति शास्त्र से संबंधित है, वो महत्वपूर्ण है। वो जानकारी हम कौटिल्य के अर्थशास्त्र से मिलती है और इसकी भाषा संस्कृत है। और जैसा कि आप जानते हैं कि इसमें कौटिल्य के जो अर्थशास्त्र है उसमें हमें पंद्रह अध्याय है वो मिलते हैं, जो बिग चैप्टर है जिसको अभिकरण कहते हैं। तो कौटिल्य के अर्थशास्त्र में पंद्रह अध्याय मिलते हैं और जैसा कि आप जानते हैं कि पंद्रह अध्याय के साथ साथ है इसमें एक जो जो बड़े प्रकरण जिसको अध्याय कहते हैं, बिग चैप्टर है, वो पंद्रह अधिकरण है वो मिलते हैं, अध्याय मिलते हैं, बिग चैप्टर मिलते हैं और 150 अध्याय और 180 विषय मिलते हैं, 180 इसमें प्रसंग है वो मिलते हैं और उनकी रचना है जैसा कि आप जानते हैं कि फोर्थ सेंचुरी बीसी के अंदर है वो अर्थशास्त्र की वो रचना है वो वो की कौटिल्य ने की। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र है उसमें लगभग है वो छः हज़ार है वो श्लोक है वो हमें मिलते हैं। और ये इसकी जो लिखने की जो शैली है वो गद्य और पद्य है वो दोनों के अंदर हमें मिलती है। और कौटिल्य के अर्थशास्त्र के विषय में आप ये भी जानते हैं कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र इतना महत्वपूर्ण ग्रंथ है कि इसकी तुलना है वो मैकियावेली के जो ग्रंथ है, जो राजनीति शास्त्र पर मैकियावेली ने जो ग्रंथ लिखा द प्रिंस लिखा और अरस्तु ने जो पॉलिटिक्स लिखी, उस ग्रंथ की उस उन ग्रंथों से तुलना है वो कौटिल्य के अर्थशास्त्र से की जाती है। तो अर्थात हम कहें कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र है उसके समान ही मैकियावेली ने है द प्रिंस की रचना की और अरस्तु ने वो पॉलिटिक्स की रचना की। तो उन दोनों ग्रंथों के समान ही है वो कौटिल्य का अर्थशास्त्र एक महत्वपूर्ण है वो रचना। मैकियावेली के जो प्रिंस और अरस्तु के जो पॉलिटिक्स है उन दोनों ग्रंथों की तरह ही जो कौटिल्य का अर्थशास्त्र एक महत्वपूर्ण ग्रंथ है वो माना जाता है। कौटिल्य के अर्थशास्त्र के जो अभिकरण की हमने बात की जिसमें पंद्रह अध्याय हमें मिलते हैं, जो पंद्रह अध्याय के अंदर जो प्रथम अध्याय है उसमें जो राज जो राज्य की क्या समस्या है, क्या प्रॉब्लम्स है और जो ज्ञान की जो विभिन्न शाखाएं हैं उनका जो सैद्धांतिक विवेचन है वो प्रथम अध्याय में मिलता है। इसके अलावा सेकंड अध्याय के अंदर है वो विभिन्न जो प्रशासनिक विभाग है उनके संगठन है और पदाधिकारी है, उनके विषय में जानकारी मिलती है। तीसरे चौथे अध्याय के अंदर न्याय प्रणाली के विषय में जानकारी मिलती है। पाँचवें अध्याय के अंदर है जो विभिन्न पदाधिकारियों के जो दायित्व है उनके बारे में जानकारी मिलती है। और छठे अध्याय में सप्तांग सिद्धांत के बारे में जानकारी मिलती है। अर्थात अर्थात जो कौटिल्य ये कहता है कि राज्य के सात अंग होने चाहिए, राजा, अमात्य, जनपद, दुर्ग, कोष, सेना, मित्र, ये चार सात महत्वपूर्ण अंग है राज्य के, जिसके द्वारा है वो राज्य बनता है। तो राज्य राजा होना चाहिए, भूमि होनी चाहिए, मंत्री होने चाहिए, सेना होनी चाहिए, मित्र भी होने चाहिए, और दुर्ग जिसकी विवेचना हमने की, और कोष अर्थात रेवेन्यू है वो होना चाहिए। तो छठे अध्याय के अंदर सप्तांग सिद्धांत का विवेचन मिलता है। और सातवें से पंद्रह से अध्याय है उसमें जो फॉरेन पॉलिसी है और विभिन्न जो सैनिक अभियान है, और एक इसके साथ साथ है जो शत्रु देश में भी है वो किस प्रकार से लोकप्रियता हासिल की जाए, किस तरह से युद्ध और संधि है उस करनी चाहिए, उसके विषय में जानकारी वो हमें मिलती है। तो इस तरह से कौटिल्य का अर्थशास्त्र एक विशाल ग्रंथ है जिसमें शासन के विभिन्न जो आयाम हैं उनकी हमें जानकारी मिलती है। इसके अलावा जो विदेश नीति है जिसको मंडल सिद्धांत कहते हैं उसके विषय में जानकारी मिलती है। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में जैसे हमने राजस्थान के दुर्गों के बारे में अध्ययन किया तो कौटिल्य अर्थशास्त्र जिसमें दुर्गों के विषय में प्राचीन जानकारी मिलती है कि दुर्ग कितने प्रकार के हैं। जहाँ शुक्र नीति सार में हमने नौ प्रकार के दुर्गों के विषय में पढ़ा, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में चार प्रकार के दुर्गों का उल्लेख मिलता है, जिसमें जो जल दुर्ग है जिसको जो तटीय क्षेत्र में हो उसको जल दुर्ग उदक दुर्ग की श्रेणी में रखा जाता है। जो पर्वत या जो पहाड़ी पर हो उसको पहाड़ी क्षेत्र में उसको गिरी दुर्ग है, और जो जंगलों के में स्थित हो उसको वन दुर्ग है, और जो मरुस्थल के अंदर उसको धानव दुर्ग है। तो चार प्रकार के दुर्गों का उल्लेख है वो कौटिल्य के अर्थशास्त्र में मिलता है। इसके साथ साथ कौटिल्य के अर्थशास्त्र में हमें विभिन्न प्रकार के युद्ध है वो उनके प्रकारों का विवेचन मिलता है। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में ये विवेचन मिलता है कि जो युद्ध खुले मैदान में हो, जैसे हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा गया तो उसको प्रकाश युद्ध कहा जाता है, जो आमने सामने लड़ा जाता है। और जो कूटनीति के द्वारा है, चालाकी से है वो जीता गया हो, उसको कूट युद्ध कहा जाता है। जैसे तराइन का द्वितीय युद्ध है वो मोहम्मद गोरी ने वो चालाकी से जीता है तो उसको कूट युद्ध कहा जाता है। जो तृण, जो तूर्ण युद्ध है जो गुप्तचरों के माध्यम से है, जो युद्ध है जैसे समेल का युद्ध जैसे युद्ध जीता गया तो गुप्तचरों के माध्यम से है, वो एक प्रकार से है वो अफवाह फैला करके जो जीता जाता है उसको तूर्ण युद्ध कहा जाता है। तो इस तरह से अर्थशास्त्र के अंदर है वो प्रकाश युद्ध है, कूट युद्ध है, वो तूर्ण युद्ध है, विभिन्न प्रकार के युद्ध के जो प्रकार हैं, किस प्रकार के युद्ध होने चाहिए उसका उल्लेख मिलता है। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में विभिन्न प्रकार के जो राजदूत हैं, जिसके मैंने आपको बताया कि मौर्य साम्राज्य की महत्वपूर्ण विशेषता है कि राजदूतों की परंपरा वो प्रारंभ होती है। तो विभिन्न प्रकार के जो राजदूत हैं वो कैसे होने चाहिए, जिसमें एक शासनहर नामक राजदूत का उल्लेख मिलता है, जो सामान्य राजा को एक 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 राजा दूसरे राजा को जो संदेश पहुंचाता है, सामान्य प्रकार का जो राजदूत है उसको शासनहर राजदूत कहा जाता है।
परिमितार्थ राजदूत वो होता है कि जो कि राजा जो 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 राजा की जो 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 बताए अनुसार है वो उससे दूसरे शासक से वो बातचीत करता है, उसके बियॉन्ड नहीं जाता है, तो उसको परिमितार्थ राजदूत कहा जाता है। और तीसरा प्रकार का राजदूत है निशिष्टार्थ राजदूत कहा जाता है। तो ऐसा राजदूत जो कि जो राजा के राजा के अलावा अपने विवेक से भी है वो बातचीत है वो कर सकता है। तो इस तरह से राजदूतों के विभिन्न प्रकार के राजदूतों को क्या क्या राइट्स दिए गए उसके आधार पर भी अर्थशास्त्र में राजदूतों के प्रकारों का विवेचन मिलता है। इसके अलावा जो अर्थशास्त्र के अंदर है बहुत सी बातों का उल्लेख मिलता है जिसके, जिसका विवेचन हम मौर्य प्रशासनिक व्यवस्था और सांस्कृतिक व्यवस्था के विषय में हम चर्चा करेंगे। उसमें चर्चा करेंगे कि किस प्रकार करारोपण के विभिन्न सिद्धांत हैं, किस प्रकार अंगरक्षक होने चाहिए, किस प्रकार अस्त्र शस्त्र होने चाहिए, तो इस प्रकार भूमि किस प्रकार होनी चाहिए। तो विस्तार से एक एक तरह से ज्ञान का भंडार है वो हमें अर्थशास्त्र के अंदर मिलता है। तो अब इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो अर्थशास्त्र है वो मौर्य साम्राज्य के विषय में जानकारी का एक महत्वपूर्ण है वो स्रोत है वो कहा जा सकता है। अगले व्याख्यान में हम मौर्य साम्राज्य के जो दूसरे जानकारी के जो और जो महत्वपूर्ण स्रोत है उसके बारे में चर्चा करेंगे। Thank you. जय हिंद, जय भारत।